हलो फ्रेंट्स विल्कम तो मैं अनदर ब्लॉग तो आज साम में मैं ब्लॉग स्टार्ट कर रहा क्योंकि आज मैं सुवा सुवा गया नहीं था अपना वर्काउट ड्राउंड कुछ वज़ा था जो मैं बताऊंगा कभी तो फिलाल मैं अभी अपना कॉलेज से तो आगया हूँ और अज मजह नहीं आ रहा है ऐसे वर्काउट तो हुआ नहीं है तो अच्छा लग नहीं रहा तो आज भी करूँगा एक्सरसाइब लेकिन मैं देख रहा है मेरा इटा एक ग सब्सक्राइब करने वाला है तो इसलिए मेरे को होता है रिकत तो मैं इटा डूंडता हूँ और कैमरा सेट करता हूँ तो मैं इटा टूंड लगा है और मैं इटा करता हूँ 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 और मैं इटा करता और मेर को ऐसे फीव होता है मैं आपके साथ कैसे बता हूँ मेर को समझ भी नहीं आ रहा लेकिन मैं पता आना जा रहा पता नहीं कैसे तो प्रेंट्स नाइंटी पुसब तो हो गया कंप्लेट और उस चंथ बता पुसब रहे तो कवा बशांब कव्हा अलना कर रहा तो नाइंटी पुसब तो याँ पुसब वागी रह गया चंक़ केमें रहे गिए प्ystem सेट मैं नाइंटी हो पॉपिक्ध हो पायाँ तो बताना आप अभी पहले जो आपने देखा था वीडियो में कैसा स्टार्टिंग में पॉंप था या अभी ज्यादा अच्छा लग रहा है देखा एसा चेस्ट मेरा है नहीं मैं आपको बस ऐसे दिखा रहा है क्योंकि 100 फूसब के बाद धोड़ा सा पॉंप तो हो जाता है कि देखा को भी ऐसे है कि बताना पहले से अच्छा है अभी पंप हुआ है नहीं हो है बताना कमेंड में नहीं हुआ है तो मैं 100 फूसब कर लिए क्योंकि लाश्ट मेरा इक शवर कर लेना चाहिए और मेरा अंदर जोस आ गया था इसलिए मैं अपना फैटापट 110 फूसब कर लिया और अभी वड़ी मस्ट मस्ट फिलो रहा है और मैं इसपोट्स मारूंगा वह बस ठेटी है क्योंकि मैं ज्याद क्योंकि बाद बड़ी डेली करने का मैं ऐसा सोच रहा हूं डेली करूंगा तो इंप्रॉब्मेंट मेरे को भी दिखेगा कुजीनों में तो प्रेंट 100 फूसब्स और 50 स्कॉट्स भी कम्प्लीट हो गया और मेरे को मज़ा आ रहा है चेश्ट पर पॉंप हो गया और पहर भी मैं लग पर जान देता है नहीं क्योंकि दर्द देने लगता है तो मेरे से सैन नहीं होता और में सीरी नहीं चट पाता इसलिए मैं लग मैं परनव से बात कर लिए हम लोग चलेंगे वर्काट गांड और हम मज़ा और इक्सरसाइज दोनों करेंगे और बहुत ज्यादा मज़ा आने वाले कल तो आज वाला वीडियो देखेगा आज वाला को अगर आप देख लिए पूरा तो लाइक और वीडियो चैनल को सब्स